Friends, welcome to all in one. Friends, आज मैं गणित की कक्षा छः की एक शिक्षण योजना पर चर्चा करूंगी, जिसका शीर्षक है लंब तथा समांतर रेखाएं। फ्रेंड्स, अगर यह वीडियो आपको पसंद आती है या शिक्षण योजना आपके लिए उपयोगी होती है तो इसे अधिक से अधिक ग्रुप्स में शेयर करें ताकि मेरा हौसला बना रहे और मैं आपके लिए इसी प्रकार शिक्षण योजना बनाती रहूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चार कॉलम बनाएंगे, दिनांक, कक्षा, विषय, समय। कक्षा में छः, विषय गणित और समय चालीस मिनट। फ्रेंड्स, हमारी शिक्षक डायरी भी आ चुकी है और मैं उसे देखी हूँ। उसमें सेम टू सेम लगभग लगभग थोड़ा मोड़ा इधर उधर है, यही यही हेडिंग है और इसे आप लिख सकते हैं आराम से। उसमें मैंने जो शिक्षण योजना है काफ़ी छोटी बनाई है और शिक्षक डायरी में भी छोटी ही शिक्षण योजना दी गई है। तो इसकी पहली हेडिंग है लर्निंग आउटकम, जिसके अंतर्गत हम लिखेंगे बच्चे रेखाएं, कोणों आदि के बारे में जानते हैं, क्योंकि बच्चे पहले से ही चार पाँच में पढ़ चुके हैं कोण के बारे में। प्रकरण क्या है? लंब तथा समांतर रेखाएं। तो बच्चे जो है, ये जो हमारा पाठ है इसमें रेखाओं की जानकारी बच्चों को होनी चाहिए और बच्चे छोटी क्लास में ये सब पढ़ चुके हैं, तो इन्हीं के बारे में और उससे बनने वाली जो कोण हैं वो भी इस पाठ के अंतर्गत आएगा। तो बच्चों को इतना उनका लर्निंग आउटकम पहले से है। सीखने सिखाने की सामग्री के अंतर्गत चार्ट पेपर पर बनी कुछ आकृतियाँ, कुछ पन्ने, पाठ्य पुस्तक, गणित किट आदि लेंगे। सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं, क्रम संख्या, चरण, समय, आकलन के तरीके, ये चार कॉलम हैं। क्रम संख्या में हम क, ख, ग ऐसे डालेंगे और चरण को हम तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। चरण के तीन मुख्य भाग हैं, शिक्षण की शुरुआत में, शिक्षण के दौरान और शिक्षण के अंत में। ये हमारी शिक्षक डायरी में भी इस तरह की हेडिंग पड़ी रहेगी। तो शिक्षण की शुरुआत में फ्रेंड्स हमें अधिक से अधिक गतिविधि करानी है, उसे शिक्षण योजना में भी दिखाना है और क्लास में भी बच्चों को ज़्यादा सक्रिय रखना है। जैसे कि आप सभी तीन हस्त पुस्तिकाओं को पढ़े हैं, उसमें जो बच्चे हैं उनको पचहत्तर परसेंट तक सक्रिय रखना है और शिक्षक को सिर्फ पच्चीस परसेंट उसमें भागीदारी करनी है। तो इसलिए जो है ये जो शिक्षण योजना है वो गतिविधि आधारित बननी चाहिए। तो इसके अंतर्गत हम लिखेंगे, शिक्षक कक्षा के प्रत्येक बच्चों को एक एक कागज़ देंगे, फिर कहेंगे कि इसे बीच से मोड़िए और मोड़ का निशान ए बी बनाइए। एक ही गतिविधि है, कागज़ को बच्चे जब मोड़ेंगे और उसके ऊपर ए बी लिख देंगे, फिर इसे पुनः मोड़िए, ए बी का एक भाग दूसरे भाग को ठीक से ढक ले, मतलब इस तरह मुड़वाएंगे कि लाइन सीधी रहे, एक दूसरे को ढक ले तथा मोड़ का निशान पी क्यू बनाइए। अब कागज़ को खोलकर लीजिए, अब शिक्षक बच्चों को बताएंगे कि दो रेखाएं परस्पर समकोण पर हैं तो उन रेखाओं को परस्पर लंबवत रेखाएं कहते हैं। अर्थात ए बी और पी क्यू परस्पर लंब हैं। इस प्रकार इस चित्र के माध्यम से आप समझ सकते हैं। देखिए ए बी है और पी क्यू है, तो जो ये ए बी पर देखिए पी क्यू लंब बन गया है। तब शिक्षक बच्चों को बताएंगे कि आज हम लंब और समांतर रेखाएं नामक प्रकरण को पढ़ेंगे या पाठ को पढ़ेंगे। अब हमारी जो है क्रम संख्या ख है और शिक्षण के दौरान चरण के अंतर्गत हेडिंग है। इसमें भी एक गतिविधि करवा सकते हैं क्योंकि गणित में अधिक से अधिक गतिविधि के माध्यम से हम इस कठिन विषय को सरल बना सकते हैं। शिक्षक बच्चों को पुनः कागज़ देकर उसे मोड़ने के लिए बीच से कहेंगे तथा मोड़ का निशान एक्स वाई बनवाएंगे, फिर इन्हें पुनः उसी दिशा में मुड़वाएंगे। मोड़ का निशान ए बी तथा सी डी बनाएंगे। अब शिक्षक बच्चों को समझाएंगे कि यहाँ किन्हीं भी दो रेखाएं के बीच की दूरी समान है, चाहे उन्हें कितना भी बढ़ाएं, परस्पर परिच्छेदित नहीं करती है, प्रतिच्छेदित नहीं करती है। एक ही तल में स्थित वे रेखाएं जो सदैव समान हैं, परस्पर प्रतिच्छेद नहीं करती हैं, समांतर रेखाएं कहलाती हैं। इन्हें ए बी समांतर सी डी लिखते हैं। कागज़ का चित्र इस प्रकार होगा। कागज़ इस तरह हम बना लेंगे। अब शिक्षण के अंत में गतिविधि कराएंगे। इस टाइप का चित्र दिखा देंगे चार्ट पेपर पे या बोर्ड पे। और चरण के अंतर्गत शिक्षक बच्चों को अर्धचंद्राकार में बिठाकर उन्हें उपयुक्त चित्रों को समांतर और लंब रेखा खंडों के युग्म लिखने को कहेंगे। और इसमें समय आप लोग पहले से जानते हैं कि इसमें पाँच मिनट रहेगा और जो शिक्षण की शुरुआत में हो पाँच से दस मिनट और शिक्षण का जो दौरान है वो बीस से पच्चीस मिनट होगा। गृह कार्य और प्रदत्त कार्य के अंतर्गत बच्चों को आसपास की वस्तुओं की समांतर रेखाओं के युग्मों के चार चार उदाहरण लिखकर लाने के लिए कहेंगे और इसके लिए पाँच मिनट होगा। आगामी योजना लर्निंग आउटकम के आधार पर पाठ को कई खंडों में विभाजित करके दिवसवार शिक्षण योजना तैयार करेंगे। तो इस प्रकार हमारी जो ये शिक्षण योजना है इसको हमने पूर्ण किया और आकलन के तरीके में हम प्रति सहभागिता तथा प्रतिक्रिया देखकर और प्रश्नोत्तर के माध्यम से और अवलोकन करके ये सब डाल सकते हैं। तो thank you for watching my video.